नमस्कार दोस्तों, digital marketing चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपसे बात करूंगा target ROAS bidding strategy के बारे में। दोस्तों, ये एक ऑटोमेटिक bidding strategy है। इसकी फुल फॉर्म होती है target return on ad spend. अगर आप चाहते हैं कि आप एक डॉलर एड में इन्वेस्ट करें और आपकी फाइव डॉलर के आपको उससे रिजल्ट मिले, तो आपको ये bidding strategy आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको जो आपके कन्वर्जन्स होते हैं उस, उसी के बेस पे ये strategy वर्क करती है। दोस्तों, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं Target ROAS को, तो मिनिमम आपके पास 20 कन्वर्जन्स होने चाहिए पिछले 45 दिन में। अगर आपके पास 20 से कम कन्वर्जन्स हैं तो आप Target ROAS strategy को यूज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास 50 कन्वर्जन्स हैं इन लास्ट 30 डेज, तो जो ये strategy है ये काफ़ी अच्छी तरह काम करेगी आपकी कैंपेन के साथ। दोस्तों, आपको सबसे पहले जो आपके कन्वर्जन्स हैं उनको एक वैल्यू देनी होती है। जब आप कोई भी कन्वर्जन ट्रैकिंग क्रिएट करते हैं तो आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं कि नो वैल्यू, या सारे कन्वर्जन को आप एक वैल्यू देना चाहते हैं, या आप डिफरेंट वैल्यू देना चाहते हैं डिफरेंट कन्वर्जन को। तो आपको एक वहां पे वैल्यू डिसाइड करनी होगी, तब आप target ROAS bidding strategy को यूज कर सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये फॉर्मूला है, क्योंकि जब आप target ROAS bidding strategy को क्रिएट करते हैं तो आपको एक ऑप्शन मिलता है Target ROAS को, जो आप परसेंटेज में आपको मेंशन करना होता है। तो अगर यहाँ पे जो एग्जांपल है, अगर आप पाँच डॉलर की सेल करते हैं डिवाइड बाई वन डॉलर अगर आप एड स्पेंड करते हैं मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, तो जो आप रिजल्ट चाहते हैं कि एक डॉलर लगा के पाँच डॉलर आप कमाएं, आप उसको मल्टीप्लाई हंड्रेड से करते हैं तो फाइव हंड्रेड परसेंट आता है। तो जहाँ पर आप इस bidding को क्रिएट करेंगे तो आपको वहाँ पे फाइव हंड्रेड मेंशन करना है। दोस्तों, ये एक ऑटोमेटिक bidding strategy है, तो यहाँ पे गूगल एल्गोरिथम डिसाइड करता है कि मैक्सिमम कॉस्ट पर क्लिक क्या होगी, क्योंकि जो आप एक Target ROAS डिसाइड करते हैं तो गूगल एल्गोरिथम ट्राई करता है कि आपने जो एक Target ROAS डिसाइड किया है उसको वो अचीव करे। दोस्तों, ऐसा नहीं है अगर आपने कोई Target ROAS डिसाइड किया है तो जितने भी आपको इस पे रिजल्ट मिलेंगे वो सब उसी ROAS के इक्वल मिलेंगे, तो कुछ उसके उससे ज़्यादा होंगे, कुछ उससे कम होंगे। लेकिन गूगल ट्राई करता है कि आपको जो मैक्सिमम रिजल्ट है वो जो आपने Target ROAS सेट किया उसके आसपास मिले। दोस्तों, अगर आप यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि जो आपका Target ROAS है वो 500% है, तो जो गूगल एड है वो ट्राई करता है ऑटोमेटिकली कि जो आपका कन्वर्जन है, वैल्यू है, वो आपको जो आपने Target ROAS डिसाइड किया है उसके इक्वल मिले। जो Target ROAS है वो रियल टाइम सिग्नल को यूज करता है bidding के लिए, like device, browser, location, time of the day. दोस्तों, जो Target ROAS bidding strategy है वो ऑटोमेटिक अपनी बिड एडजस्ट करती है, डिपेंड करता है वो यूजर अगर आपकी रीमार्केटिंग लिस्ट में है या नहीं है।
दोस्तों, अब मैं आपसे बात करूंगा बिड एडजस्टमेंट की, कि वो किस तरह वर्क करती हैं target ROAS bidding strategy के साथ। Because target जो ROAS bidding strategy है वो रियल टाइम सिग्नल के ऊपर वर्क करती हैं, तो जो भी आपकी bidding एडजस्टमेंट है वो काम नहीं करेंगी target ROAS bidding strategy के साथ। इसमें दोस्तों एक ही एक्सेप्शन है, आप मोबाइल के लिए एग्रेसिवली बिड कर सकते हैं, लेकिन अगर इसके अलावा अगर आपने कोई और भी bidding एडजस्टमेंट आपने यूज़ की है तो वो वर्क नहीं करेगी। दोस्तों, जो आप Target ROAS सिलेक्ट करते हैं वो आपकी एक तरह से एवरेज एक कन्वर्जन वैल्यू होती है इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू जो आप अचीव करना चाहते हैं, जो भी अमाउंट आप स्पेंड करते हैं एड के ऊपर। दोस्तों, जिसमें अगला पॉइंट है, अगर आप Target ROAS को काफ़ी हाई सिलेक्ट करते हैं तो इससे क्या होगा, जो आपके नंबर ऑफ कन्वर्जन्स हैं वो कम हो जाएंगे, तो इससे जो आपका कन्वर्जन डेटा है वो भी इफेक्ट हो सकता है। तो आपको जो Target ROAS है काफ़ी वाइसली चूज करना चाहिए अपनी पर्टिकुलर कैंपेन के लिए। दोस्तों, इसमें गूगल जो एडवाइस करता है, जो आप Target ROAS आप डिसाइड करते हैं वो आपको अपने historical conversion value per cost data के बेस पे करना चाहिए। तो इससे क्या होगा ना, आप टारगेट को ज़्यादा हाई सिलेक्ट करेंगे ना ही ना ज़्यादा लोअर लेवल पे करेंगे, और आपको रिजल्ट भी अच्छे मिलेंगे, आपके जो कन्वर्जन है वो कम भी नहीं होंगे और जो आपका एड ट्रैफिक है वो भी कम नहीं होगा, और आपकी जो आपको जो अचीव करना चाहते हैं हम Target ROAS वो आप अचीव कर सकते हैं। दोस्तों, जो historical conversion value per cost data है उसको आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको वहां से मॉडिफाई कॉलम पे जाना है और आपको कन्वर्जन को सिलेक्ट करके conversion value divide by cost column को सिलेक्ट करना है। दोस्तों, जिस तरह आप टारगेट सीपी में बिड लिमिट सिलेक्ट करते हैं उसी तरह आप Target ROAS में भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बट गूगल इसको रिकमेंड नहीं करता है because ये रिस्ट्रिक्ट करता है ऑटोमेटिक ऑप्टिमाइजेशन को। लेकिन आप फिर भी अगर इसको सिलेक्ट करते हैं तो ये सिर्फ सर्च नेटवर्क कैंपेन जो ऑप्शंस हैं उन्हीं में वर्क करेगा। जो हाईएस्ट बिड लिमिट होती है उसमें जो आपका मैक्सिमम जो CPC आप पे करना चाहते हैं पर्टिकुलर कीवर्ड, एड ग्रुप या कैंपेन के साथ, वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और जो मिनिमम होगा उसमें जो भी आप मिनिमम पे करना चाहते हैं पर्टिकुलर कीवर्ड, एड ग्रुप और कैंपेन के साथ, लेकिन ऐसा नहीं अगर आपने कोई अमाउंट मिनिमम डिसाइड किया तो वही मिनिमम होगा। गूगल की जो स्मार्ट प्राइसिंग है वो हो सकता है आपके मिनिमम अमाउंट से भी नीचे जाके बिड करे पर्टिकुलर किसी ऑप्शन में।
तो अब मैं आपसे बात करूंगा, अगर आप जो Target ROAS है उसको यूज़ करना चाहते हैं किसी पर्टिकुलर कैंपेन में या एड ग्रुप लेवल पे, तो आप कैसे कर सकते हैं। आपको जो स्टैंडर्ड कैंपेन strategy को सिलेक्ट करना है, ना कि पोर्टफोलियो को, क्योंकि अगर आप अगर पोर्टफोलियो strategy सिलेक्ट करते हैं तो आपकी जो strategy वो इम्प्लीमेंट होती है, वो जितनी भी आपकी कैंपेन्स आप सिलेक्ट करेंगे, एड ग्रुप करेंगे, कीवर्ड करेंगे, उसको एक सिंगल टारगेट जो आप ROAS आप सिलेक्ट करेंगे वो उस पर वर्क करेगा। लेकिन आप चाहते हैं कि जो आपके डिफरेंट एड ग्रुप्स हैं इन ए कैंपेन, उनको आप अलग ROAS देना चाहते हैं, तो आपको स्टैंडर्ड कैंपेन strategy को सिलेक्ट करना है। दोस्तों, अगर आप नहीं चाहते हैं कि अगर आपकी कैंपेन में तीन डिफरेंट एड ग्रुप हैं, उन तीन को आप डिफरेंट Target ROAS देना नहीं चाहते हैं, तो आपको यूज़ करना चाहिए पोर्टफोलियो strategy को। लेकिन आप अगर चाहते हैं कि जो भी आपके एड ग्रुप्स हैं उनको आप डिफरेंट Target ROAS देना चाहते हैं, तो आप स्टैंडर्ड जो strategy को यूज़ करना चाहिए। दोस्तों, मैं आपसे शेयर करता हूं कि आप किस तरह कैंपेन में Target ROAS strategy को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको एक मॉनेटरी वैल्यू देनी होती है जो आपका conversion है, तो वो आप कैसे कर सकते हैं, आपको टूल को सिलेक्ट करना है, जो मेजरमेंट में उसमें आपको conversion को सिलेक्ट करना है। जिस पे आप conversion को सिलेक्ट करना चाहते हैं आपको उस पर क्लिक करना है, आपको एडिट सेटिंग को सिलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं ऊपर से आपको जो थर्ड ऑप्शन मिलता है वैल्यू, आपको क्लिक करना है। इसमें आपको अगर आप चाहते हैं एक ही वैल्यू देना जो आपके जितने भी conversion है, तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और एक पर्टिकुलर यहाँ से आप जो करेंसी है उसको चेंज कर सकते हैं और एक पर्टिकुलर अमाउंट देते हैं। लेकिन आप चाहते हैं एक डिफरेंट वैल्यू देना जो जितने भी आपकी conversion है, तो यहाँ से आप सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप करेंसी सिलेक्ट करके अमाउंट मेंशन कर सकते हैं। दोस्तों, जब आप एक वैल्यू दे देते हैं अपने conversion को, उसके बाद आप Target ROAS strategy को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपना सर्च कैंपेन को सिलेक्ट करना है, आपको सेटिंग में जाना है, bidding को आपको सिलेक्ट करना है, चेंज बिड strategy आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको Target ROAS को सिलेक्ट करना है। दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया था, जो आपका Target ROAS है उसको आपको एक परसेंट में देना होता है। अगर आप चाहते हैं एक डॉलर स्पेंड करके आपको फाइव डॉलर अर्न करना है, तो आपका जो परसेंट ऑफ फाइव हंड्रेड आता है, तो आपको यहाँ पे फाइव हंड्रेड मेंशन करना है।
मैं इस strategy को अभी नहीं यूज़ कर पाऊंगा because जो मेरे पास अभी 20 कन्वर्जन्स नहीं है लास्ट 45 डेज में। अगर मैं इसको सेव करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि you will need more conversion. अगर आपके पास जो 20 कन्वर्जन नहीं है 45 डेज में तो आप इस strategy को यूज़ नहीं कर सकते। और मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपके पास मिनिमम 50 कन्वर्जन होने चाहिए लास्ट 30 डेज में, तभी आपको इस strategy को यूज़ करना चाहिए। दोस्तों इस strategy को मैं इंप्लीमेंट नहीं कर पाया हूं, इसी वजह से मैं आपको जो बिड लिमिट भी शो नहीं कर सकता। लेकिन जिस तरह मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में शो किया था टारगेट सीपी के लिए, जब आप इस bidding strategy को इंप्लीमेंट करते हैं तो उसको आप सेम उसी तरीके से जाके मैक्सिमम बिड और मिनिमम बिड सिलेक्ट कर सकते हैं।
दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं आपकी कैंपेन के लिए एक Target ROAS अमाउंट जो है वो क्या सही अमाउंट है, ताकि ना आप कम या ज़्यादा अमाउंट सेलेक्ट ना करें, तो आपको कॉलम सेलेक्ट करना है, मॉडिफाई कॉलम, और यहाँ से जो आप देख सकते हैं कन्वर्जन, वहाँ से आपको conversion value divided by cost और conversion वैल्यू को सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद अगर आपके जैसे पास्ट में अगर कन्वर्जन्स हैं तो यहाँ पे आपको वैल्यूज मिलती है, उसके बेस पे आप Target ROAS सिलेक्ट कर सकते हैं।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको Target ROAS strategy समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाली वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ और ऑटोमेटिक bidding strategy के बारे में।